हाली में अफगानिस्तान में आए 7.5 मेगनिचूड की भुकम्प का केंद्र प्रित्वी की सतह से 213 किलोमीटर नीचे इस्थित्था ये नेपाल में आए बड़े भुकम्प के कुछ महिनों बाद ही हुआ जिसने हिमाले की गोद में बसे इस देश को हिला कर रख दिया था जीवन और संपत्ती का भारी नुकसान हुआ विग्यानिक किसी भी भुकम्प का पूरवानुमान लगाने के लिए अथक प्रयास कर रही हैं जिससे कि हजारों लोगों की जान बच सके लेकिन अभी तक उन्हें सफलता नहीं मिली है लेकिन वर्षों की रिसर्च ने हमें भूकम्प के बारे में बहुत सारी जानकारी दी है इस वेडियो में हम भूकम्प के विज्ञान को गहराई से जानने की कोशिश करेंगे पहली बात जो हमारे मन में आती है वो ये कि भूकम्प क्यों आते हैं क्या ये भगवान का प्रकोप है? इसके लिए हमें पृत्वी के निर्मान के संक्षिप तितिहास को देखना होगा. बहुत समय पहले पृत्वी के निर्मान के लिए बहुत सारे मेटीरियल्स एक साथ जोड़ गए. इस फ्यूजन से बहुत अधिक हीट उत्पन हुई और धीरे-धीरे जैसे ही पृत्वी ठंडी हुई, घने पदार्थ केंदर की ओर और हलके पदार्थ ऊपर की ओर आ गए. हम पृत्वी को चार हिस्सों में बाढ़ सकते हैं. सबसे उपर है पतली सी क्रस्ट, इसके ठीक नीचे मेंटल, आउटर कोर और हार्ड इनर कोर. इनर कोर सॉलिड है, जिबकि मेंटल लिक्विड है और फ्लो हो सकती है. अत्यधिक टेंपरेचर और प्रेशर डिफरेंस के कारण, मेंटल में कनवेक्शन करेंट विकसित होते हैं, और इसका मेटीरियल अंदर से बाहर की ओर फ्लो होता है. जैसा कि हम पानी के गर्म होने के दौरान देखते हैं, मूविंग मेंटल के कारण उपर की क्रस्ट भी मूव और स्लाइड होती है. अर्थ क्रस्ट बड़े टुकणों के रूप में स्लाइड करती है और इन टुकणों को टेक्टॉनिक प्लेट्स कहते हैं. ऐसी साथ प्लेट्स हैं. ये प्लेट्स पूरी पृत्वी के क्रस्ट को बनाती हैं. लेकिन वे विभिन्न दिशाओं में एक दूसरे के अगींस्ट या एक दूसरे के साथ अलग-अलग स्पीड से स्लाइड करती हैं. जिन लाइन्स पर ये मिलती हैं, उन्हें फॉल्क लाइन्स कहते हैं. ये प्लेट्स साल में औसतन कुछ सेंटिमीटर्स तक मूव करती हैं. प्लेट्स का ये अत्यंत धीमा डिफरेंशल मूवमेंट ही हम सब ने ये देखा हैं. हम सब अपने दोस्तों को गुलेल से मारने की कोशिश करते हैं. अब प्रित्वे की टेक्टॉनिक प्लेट्स इलास्टिक और बिटल रॉ की मटीरियल से बनी होती हैं, जो एक दूसरे के अगेंस्ट बहुत धीरे-धीरे स्लाइड करती हैं, और स्तव में बहुत ज्यादा एनरजी रिलीज होती हैं. उधारन के लिए 2001 में भुज में आये भूकम्प में हिरोशिमा न्यूकलियर बॉम से 400 गुना ज्यादा एनरजी रिलीज हुई थी. ये रिलीजड एनरजी सीस्मिक वेवस के रूप में फैल जाती है, जो प्रित्वी क सतव पर ट्रेवल करती हैं. इन वेवस से जमीन बहुत जोरों से हिलने लगती है और तबाही का मनजर सामने आता है. भूकम्प खत्म होने के बाद प्लेट्स का मूवमेंट और एनरजी स्टोरिंग का प्रोसेस फिर से फॉल्ट लाइन पर शुरू हो जाता है. और ऐसा के गहों पर प्लेट्स तूटती है जिसके कारण नई फॉल्ट लाइन्स बनती है. तो हमने देखा कि ये विनाशकारी प्राकृतिक प्रकरिया मुल्टन अर्थ की कन्वेक्टिव करेंट की कारण होती है, जिसके कारण प्रिथवी की क्रस्ट स्लाइड होती है और स्लिप हो जाती है जिससे स्टोर्ड इलास्टिक इनर्जी रिलीज होती है और भारी तबाही का कारण बनती है